Hello everyone, this is Advocate Arpita Shukla. Welcome you all to your own channel Target for IQ. देखिए हम स्टार्ट करेंगे करंट अफेयर्स को। आधे करंट अफेयर्स से हर एक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो इसको हम कहीं से भी स्किप नहीं कर सकते, चाहे वो कोई भी एग्ज़ाम हो। मोस्टली कई सारे स्टेट स्टेट्स में करंट अफेयर्स कहीं ना कहीं पूछा है, पाँच है, और यूपी में तो देखिए करंट अफेयर्स की बहुत ज़्यादा वेटेज है यूपी उत्तराखंड में। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं करंट अफेयर्स को। हम नवंबर की करंट अफेयर्स देखेंगे। देखिए fifty second international film festival of India held हुआ था गोवा में, और ये नवंबर में हुआ था, ठीक है, नवंबर में हुआ था। और इसमें जो है हमारी, देखिए हम इसमें हम देख सकते हैं साइड में पिक्चर में कि हेमा मालिनी और प्रसून जोशी को ये अवार्ड मिला था, और इनको ये अवार्ड मिला था Indian film personality of the year 2021 का, ठीक है। चलिए हम नेक्स्ट देखेंगे। हम नेक्स्ट बात करते हैं बैलन डी और अवार्ड के बारे में। इसमें जो लियोनल मेसी थे उनको ये अवार्ड मिला है, और ये उनको सत्ताईस सॉरी सात बार ये अवार्ड मिला है, ठीक है, सेवन टाइम्स ये अवार्ड मिला है। और हम फोटो में देख सकते हैं एक वुमेन को भी मिला था, वो एलेक्सा पुटेला, वो थर्ड विनर थी वुमेन्स अवार्ड में। इसमें मतलब बैलन डी और अवार्ड वुमेन के उस टाइटल में एलेक्सा पुटेला को ये अवार्ड मिला है। नेक्स्ट हम बात करेंगे, देखिए एक देखिए साउथर्न कमांड ऑफ आर्मी ने एक मिलिट्री एक्सरसाइज लॉन्च करी थी जिसका नाम है दक्षिण शक्ति, ठीक है। और ये क्या है, अब ये जो हमारा साउथर्न कमांड है ये पुणे बेस्ड है, और ये जो दक्षिण शक्ति है ये राजस्थान और गुजरात के ट्रेनिंग एरिया में ये एक्सरसाइज हेल्ड हुई थी। हम इसके बारे में थोड़ा जानते हैं। ये जो एक्सरसाइज है ये क्या करेगी, जो नए कॉन्सेप्ट है वार फाइटिंग के हर डोमेन में, चाहे वो एयर हो, चाहे स्पेस हो, चाहे साइबर हो, चाहे इलेक्ट्रॉनिक के फॉर्म हो और इंफॉर्मेशन वारफेयर के फॉर्म में, उन सबको देखेगी, उनको टेस्ट करेगी कि मतलब ये उन सब चीज़ों में काम करती है या नहीं। और बाकी हम देखें फोकस करते हैं तो ये मोस्टली फोकस करेगी, एक्सप्लॉइट करती है न्यू और इंडिजीनियस टेक्नोलॉजीज को, जैसे एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर हो गए, ध्रुव वन ड्रोन्स जो प्रोवाइड करते हैं कोहेसिव इंटेलिजेंस को। अब देखिए एक ये four day multi agency exercise जिसका नाम था सागर शक्ति, ठीक है, सागर शक्ति, ये ऑर्गेनाइज ये भी ऑर्गेनाइज हुई थी। यही जो फोर डे मिलिट्री एक्सरसाइज होती है इसी दक्षिण शक्ति के अंदर ये नाम था एक सागर शक्ति, ये ऑर्गेनाइज हुई थी, एक्सरसाइज हुई थी और, और ये 19 से 20 नवंबर के बीच में हुई थी 2021 as a part of Dakshin Shakti. Important है, देखिए पूछ सकते हैं कि, और ये भी पूछ सकते हैं दक्षिण शक्ति जो मिलिट्री एक्सरसाइज होती है वो कौन से एरिया में होती है, राजस्थान और गुजरात के एरिया में होती है। भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं जो दक्षिण शक्ति का कौन सी एक्सरसाइज पार्ट थी, तो ये थी सागर शक्ति, ठीक है। और ये 19 नवंबर से 22 नवंबर के बीच में हुई थी ये जो एक्सरसाइज थी। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट, देखिए, एक फिफ्थ गंगा उत्सव 2021 रिवर फेस्टिवल हेल्ड हुआ था वर्चुअली। और जो इसमें क्या था, इसका जो गंगा ने Ganga atlas develop by the IIT Kanpur launch, एक आईआईटी कानपुर था, उन्होंने एक गंगा एटलस को भी डेवलप किया है। देखिए अब इसमें देखिए ये जो नेशनल मिशन है फॉर क्लीन गंगा, इसने ये जो फेस्टिवल था ऑर्गेनाइज किया था एनएनसीजी ने। किसने? एन एनएनसीजी ने, एनएनसीजी, ठीक है, national mission for, national mission for clean Ganga के द्वारा ये जो हमारा फेस्टिवल था ये ऑर्गेनाइज हुआ था to mark the anniversary of the announcement of river Ganga as the national river, that is fourth November को, ठीक है। कब? फोर्थ नवंबर को। मोस्टली देखिए जो गंगा वर्ल्ड रिवर डे है ये फोर्थ संडे ऑफ सितंबर को मनाया जाता है, जो सेलिब्रेट हुआ था 26 सितंबर पे हुआ था, ठीक है। क्वेश्चन आ सकता है वर्ल्ड रिवर डे 2021 में कब सेलेब कब सेलिब्रेट किया गया था? 26 सितंबर को सेलिब्रेट किया गया था। और मोस्टली ये फोर्थ सन और ये कब होता है? फोर्थ संडे ऑफ सितंबर। तो इस बार कब पड़ा है? 26 सितंबर को पड़ा है, ठीक है। और ये किसके द्वारा ऑर्गेनाइज हुआ था river festival? National mission for clean Ganga के द्वारा ये ऑर्गेनाइज हुआ था। और ये क्यों, क्या इंपॉर्टेंस थी इसकी? इसमें क्या था, इसने रिवर गंगा को as a national river that is fourth November को एनिवर्सरी के तौर पे ये मनाया गया था। अब हम थोड़ा बात करते हैं इसके एम की, ठीक है। अब इसका एम क्या था? जो गंगा उत्सव था 2020 का, उसका मेन एम था जो हमारी इंडिया में रिवर बेसिन्स है उनको प्रमोट करना और जो हमारा नदी उत्सव है, रिवर फेस्टिवल है, उसको सेलिब्रेशन को प्रमोट करना, ठीक है। मेन एम क्या क्या देखा हमने इसमें, जो भी हमारी इंडियन रिवर है उसके बारे में जानना और उसको प्रमोट करना, और जो हमारा नदी उत्सव है उसके सेलिब्रेशन को भी प्रमोट करना। हम इसके मेन ऑब्जेक्टिव्स को भी देखते हैं। देखिए अब क्या है जो इसका मेन ऑब्जेक्टिव हम देखेंगे कि इसका मेन ऑब्जेक्टिव है हाईलाइट करना जन गंगा के रिवाइवल के सिग्निफिकेंस, जन भागीदारी को हाईलाइट हाईलाइट करना, मेन इसका ऑब्जेक्टिव ये है। और देखिए देखिए और इसमें क्या है, continuous learning and activity portal जो है ना, ट्री क्रेज फाउंडेशन भी लॉन्च किया गया था इस उत्सव में, ठीक है। क्या गया था? पार्टनरशिप, मतलब कंटिन्यूस लर्निंग और एक्टिविटी पोर्टल यहाँ पे और लॉन्च किया गया था उत्सव, इस उत्सव में किस किसके साथ? विद ट्री क्रेज फाउंडेशन के द्वारा, ठीक है, दोनों के साथ। इसमें दोनों की पार्टनरशिप थी लोगों की, और प्लस इसमें क्या था, ट्री ग्रेस क्रेज फाउंडेशन के साथ था, कंटिन्यूस लर्निंग और एक्टिविटी पोर्टल था, ठीक है। और यहाँ पे क्या था, एक मूवी भी, मूवी का प्रोमो भी लॉन्च किया गया था इस उत्सव में, उसका नाम था रिवर फ्रॉम स्काईज। क्या था? रिवर from skies. एक ये वेबिनार हुआ था, उसमें था। देखिए क्वेश्चन आ सकता है, ये जो हमारा फिफ्थ गंगा उत्सव 2021 द रिवर फेस्टिवल था, इसमें कौन सी मूवी का प्रोमो लॉन्च हुआ था? तो ये था river from the skies, Ganga the river from the skies, ठीक है। और हम थोड़ा सा देखें, जो ग, हमारे जो गजेंद्र सिंह शेखावत थे, उन्होंने Ganga atlas river of the past को लॉन्च किया था, ठीक है। अब क्वेश्चन आ सकता है, Ganga atlas river of the past को लॉन्च करने वाले कौन थे? गजेंद्र सिंह शेखावत थे। और ये जो एटलस था, गंगा एटलस जो रिवर ऑफ द पास्ट है, इसके डेवलप करने वाले थे प्रोफेसर राजीव सिन्हा। कौन थे? राजीव सिन्हा थे। आईआईटी कानपुर के हैं ये, ठीक है, आईआईटी से हैं। अब देखिए हम इसके बारे में थोड़ा सा और जाने, ये जो हमारा उत्सव था, इसमें जो Guinness book of world record में इसको फर्स्ट डे ऑफ गंगा उत्सव 2021 का इसको मेंशन किया गया एनएमसीजी के द्वारा और रजिस्टर किया गया Guinness book of world record में, क्योंकि एक घंटे के अंदर फेसबुक, इस फेसबुक में सबसे ज़्यादा photos, hand written notes upload किए गए हैं गंगा उत्सव के बारे में, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। प्लस हम इसमें ये भी देख, इसका मेन एम था टू क्लीन द गंगा और इट्स ट्रिब्यूटरी, गंगा को क्लीन रखना और जो उसकी ट्रिब्यूटरीज है उसको क्लीन करना, ठीक है, इसका मेन। और ये जो ना ये आता है, ये जो हमारा पूरा उत्सव है ये मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंदर आता है, ठीक है। और इसकी ये जो हमारी एनएमसीजी थी, मतलब national mission for clean Ganga थी under the ministry of Jal Shakti, ये जो सोसाइटी थी रजिस्टर्ड हुई थी 12 अगस्त 2011 में, ठीक है। कब हुई थी रजिस्टर्ड? 12 अगस्त 2011 में under the society registration act two eighteen sixty के अंदर। देखिए इंपॉर्टेंट है, पूछ सकते हैं। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं। देखिए जम्मू कश्मीर की 49 सिटीज़ में से श्रीनगर को यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क ने फॉर 2021 के लिए श्रीनगर को ज्वाइन किया है, ठीक है, सिलेक्ट किया गया है। अब देखिए हम ये देखते हैं यूनेस्को की पहले फुल फॉर्म देख लेते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन आ सकता है, यूपी के लिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। तो यूनेस्को की फुल फॉर्म क्या है? यूनेस्को की फुल फॉर्म देखेंगे हम, United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन। देखिए इस चीज़ में याद रखिएगा, एजुकेशन नहीं एजुकेशनल है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट था। और प्लस हमने इसे ये भी चीज़ देखेंगे, देखिए श्रीनगर के अलावा ये श्रीनगर जो है हमारी सिक्स्थ इंडियन सिटी हो बन गई है जिसने ये रिकॉग्निशन को रिसीव किया है, ठीक है। और ये सिलेक्ट हुआ है under the craft and folk arts category में। किसमें क्वेश्चन आ सकता है, श्रीनगर अभी सिलेक्ट हुआ है कौन सी कैटेगरी में सिलेक्ट हुआ है, तो ये हमारा craft and folk art के कैटेगरी में सिलेक्ट किया गया है। देखिए अदर सिटीज़ भी इंक्लूड की गई हैं 2020 में यूएसएसएन में, वो जैसे अबू धाबी हो गई, अबू धाबी की हो गई, दोहा की हो गई, बरसा की हो, और हमारी दूसरी अदर सिटीज़ भी हैं जो हमारी इंक्लूड की हुई हैं अंडर the UCCN list में आती हैं। जयपुर हो गई, देखिए जयपुर हमारे जयपुर वाराणसी हो गई, ये दोनों ही जयपुर हो गई, Jaipur crafts and folk arts में 2015 में 15 में सिलेक्ट हुई थी, वाराणसी और चेन्नई, ये दोनों ही हमारे क्रिएटिव सिटी ऑफ म्यूजिक के लिए सिलेक्ट हुई हैं। वाराणसी 2015 में हुई थी, चेन्नई हमारी 2017 में सिलेक्ट हुई थी। मुंबई हमारी फिल्म के लिए सिलेक्ट हुई है 2019 में, 2019 में सिलेक्ट हुई थी। और हैदराबाद हमारे सिटी सिलेक्ट हुई है गैस्ट्रोनॉमी के लिए 2019 में। 2019 में दो सिटी सिलेक्ट हुई थी, मुंबई और हैदराबाद, ठीक है। और 2051 15 में जयपुर और वाराणसी सिलेक्ट हुई थी और चेन्नई हमारी सिलेक्ट हुई थी 2017 में सिलेक्ट हुई थी। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं। देखिए इंदौर को, इंदौर एडजस्ट की गई है क्लीनेस्ट सिटी। जो इंदौर है, मध्य प्रदेश की जो इंदौर है, 20 नवंबर 2021 में उसको एडजस्ट किया, एडजस्ट किया गया है क्लीनेस्ट सिटी के तौर पे। और ये फिफ्थ कॉन्जिक्यूटिव ईयर, मतलब पाँच साल तक ये लगातार क्लीनेस्ट सिटी के अंदर इंक्लूडेड इस अवार्ड किया गया, ठीक है। और ये स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 के अंदर आया है, ठीक है। किसके अंदर? स्वच्छ, देखिए स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 के अंदर आया और ये सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा इसकी क्लीनलीनेस सर्वे के द्वारा ये हमारा इंक्लूड हुआ है, ठीक है। और देखिए इसका मेन क्या है मोटिव, प्रमोट करना सैनिटेशन को इन अर्बन सेंटर्स में, कि साफ सुथरी अर्बन सेंटर्स जो है वहाँ पे साफ सफाई रहे under the Swachh Bharat mission, ठीक है, under the Swachh Bharat mission के अंदर। और उसके बाद अगर बात करें सूरत, गुजरात के सूरत और आंध्र प्रदेश का विजय, विजयवाड़ा ने सिक्योर किए सेकंड और थर्ड रैंक, ठीक है, आफ्टर इंदौर। क्वेश्चन आ सकता है, देखिए इंदौर तो देखिए अब तो कॉमन आपको पता चल ही जाएगा, लेकिन ये भी पूछ सकता है कि इंदौर के बाद सेकंड और थर्ड रैंक कौन आया है, वो है हमारी गुजरात का सूरत और आंध्र प्रदेश का विजयवाड़ा। नेक्स्ट हम बात करेंगे पोचमपल्ली की, ठीक है, पोचमपल्ली विलेज की जो कहाँ है, तेलंगाना में है। देखिए जो पोचमपल्ली, तेलंगाना का जो पोचमपल्ली पली विलेज है वो सिलेक्ट हुआ है as one of the best tourism village by the United Nation World Tourism Organization के द्वारा, ठीक है। किसके द्वारा हुआ है? United Nations World Tourism Organization के द्वारा ये सिलेक्ट किया गया है बेस्ट टूरिज्म विलेज के लिए, ठीक है। और कब करा है? ये 16 नवंबर 2021 को किया है। देखिए जो पोचमपल्ली है वो हैदराबाद से 50 किलोमीटर की दूरी पे है और कहाँ पर है? नालगोंडा डिस्ट्रिक्ट ऑफ तेलंगाना में, ठीक है। जो तेलंगाना है उसकी नालगोंडा डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये पोचमपल्ली आता है।
और ये जो पोचमपल्ली इसको रिफर किया जाता है as a silk city of India for the exquisite saris के लिए that are woven through a unique style. जिसे देखिए कि इसकी जो एक यूनिक स्टाइल है, इसका फेमस हैंड वुवन वर्क है जिसे बोले इकत साड़ीज, ठीक है, इकत साड़ीज, ये सिलेक्ट हुआ। और ये सिलेक्ट किस के लिए हुआ है? ये बेस्ट टूरिस्ट विलेज के लिए सिलेक्ट हुआ है U N W T O के द्वारा। और इसके बारे में हम थोड़ा सा और जान लेते हैं। वो हमारी जो साड़ीज़ हैं वो वुवन हुई है, वो यूनिक स्टाइल में होती है यहाँ पे, इकात जिसका नाम है, ठीक है। और ये जो इकात है पोचमपल्ली का जो डिज़ाइन है, जो इकात है, ये रिसीव किया गया था, इसने रिसीव किया था जोग्राफिकल इंडिकेटर, मतलब जीआई स्टेटस भी है 2004 में मिला है इसको पोचमपल्ली के लिए, इकता के लिए, ठीक है, इकात के लिए सॉरी। और जो पोचमपल्ली है उसको हम भूदान पोचमपल्ली भी कहते हैं, ठीक है, भूदान, भूदान पोचमपल्ली। और ये क्यों हुआ है? ये देखिए, ये यादगार बनाने के लिए हुआ है द भूदान मूवमेंट को। एक भूदान मूवमेंट था जो लॉन्च किया गया था आचार्य विनोबा भावे के द्वारा, ठीक है, भूदान मूवमेंट था जो आचार्य विनोबा भावे के द्वारा लॉन्च किया गया था, ठीक है। क्वेश्चन ये देखिए यहाँ पे देखिए हिस्ट्री का भी क्वेश्चन और स्टैटिक क्वेश्चन आ गया विनोबा भावे के क्वेश्चन आ सकता है, भूदान मूवमेंट किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? आचार्य विनोबा भावे के द्वारा लॉन्च लॉन्च किया था इस पोचमपल्ली विलेज में 18 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन में। कब? 18 अप्रैल 1951 में ये हुआ था। और ये जो पोचमपल्ली है इसको भूदान पोचमपल्ली भी इसलिए कहा जाता है to commemorate the Bhoodan movement के लिए, ठीक है। करंटली देखिए दो रूम है विनोबा भावे मंदिर, ठीक है, जो इस विलेज में एग्जिस्ट होते हैं, एग्जिस्ट होते हैं, ठीक है। इस विलेज में दो रूम है विनोबा भावे मंदिर के, ठीक है। और अर्लियर जो अर्लियर ये जो प्लेस था जहाँ पे विनोबा भावे रहते थे during his visit to the village, पहले क्या होता जो विनोबा भावे थे, यहाँ से हमने जाना कि यहाँ पे इन्होंने एक भूदान मूवमेंट को लॉन्च किया है और यहीं पे जो विनोबा भावे थे यहाँ पे रहते भी थे, ठीक है। The best tourism village by U N W T pilot initiative aim था अवार्ड those villages हुआ outstanding example of rural destination के लिए, ठीक है। मेन मोटिव इसका क्या था कि जो आउटस्टैंडिंग एग्जाम्पल क्रिएट कर सके रूरल डेस्टिनेशन के लिए और शोकेस कर सके good practices in line with its specified nine evaluation areas. Bhopal के हबीबगंज रेलवे स्टेशन को रीनेम कर दिया है, उनका नाम रख दिया रानी कमलापति के नाम पे, ठीक है। अब इसका प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी थे, उन्होंने इनोग्रेट किया, रीडेवलप किया रानी कमलापति रेलवे स्टेशन को जो भोपाल में है 15 नवंबर 2021 को। और ये रीनेम किया गया है, गोंड क्वीन थी जो रानी कमलापति थी वो थी गोंड क्वीन थी, उनके ऑनर में ये जो हमारा रेलवे स्टेशन उसका नाम चेंज कर दिया गया, ठीक है। और ये जो क्वेश्चन देखिए ये क्या है, इंडिया का first world class railway station इसे बनाया गया था, ठीक है। ये क्या था, इंडिया का first world class railway station था और ये जो स्टेशन है रीडेवलप हुआ हुआ था at a cost of rupees hundred crore, ठीक है। कितने, हंड्रेड करोड़ की लागत लगी थी टोटल इसमें विद प्राइवेट पार्टिसिपेशन, ठीक है। फर्स्ट, अब ये first large scale PPP model था जो इंडिया के स्टेशन को रीडेवलपमेंट के लिए था, ठीक है। क्या था ये फर्स्ट लार्ज, क्वेश्चन देखिए आपसे बन सकता है, first large scale triple P model पे कौन सा स्टेशन रीडेवलपमेंट किया गया था, तो वो था हमारा हबीबगंज रेलवे स्टेशन था, जिसका रीनेम कर दिया रानी कमलापति रेलवे स्टेशन भोपाल पे, ठीक है। देखिए जो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जो करंट अफेयर्स थे मैंने आपको बताया, जो आगे एग्जाम। अब देखिए हबीबगंज का रेलवे स्टेशन के बारे में देखिए हमने जैसे जाना, अभी एमपी का क्वेश्चन, एमपी का पेपर निकला है, ठीक है, वैकेंसीज निकली है, तो वहाँ पे भी ये क्वेश्चन आ सकता है करंट अफेयर्स, क्योंकि ये एमपी से रिलेटेड है, भोपाल से रिलेटेड है, तो इसलिए जो भी इंपॉर्टेंट है प्लीज़ आप उनको अपनी कॉपी में, डायरी में ज़रूर लिख लीजिएगा, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे मैंने आपको बताया था। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप हमारे टारगेट फॉर IQ के नंबर पे कॉल कर सकते हो, मैसेज कर सकते हैं। हमारे पेड ग्रुप भी चलते हैं और टेलीग्राम को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। Thank you so much.